आईए शुरू करते आज की क्लास हिंदी क्लास शुरू करने से पहले आप हमाई चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन भी दबा दिजिए ताकि लाइब आने पे आप लोग के पास एक नोटिफिकेशन पहुच जा और अपने प्रगूर्पों में सेर भ हम कुछ करने और सीखने का उसर प्रदान करें तीसरा अप्षन कहरा है केवल पाठ से ही संबंदित हो चोथा अप्षन करा है पाठ और पाठ पर बिलकुल आदारिद नहीं हो तो पठर पाठन के अदमें ऐसे गति और अभ्यास हो पहला सराल ये तो गलत है तीसरा अप्षन दिया एक और पाठ से ही संबंदित हो ये भी गलत है चोथा अप्षन दिया एक पाठ पर बिलकुल आदारिद नहीं हो ये भी गलत है इसलिए का सबसे उचित आप से दूसरा सही है बच्चों को स्रम कुछ करने का अउसर दें दूसरा प्रस्ण पहली और दूसरी एक अच्छा में बासा सिच्छड के साथ ही कला सिच्छा को समयकित करने का उद्देश से नहीं है नहीं पुछा है पहला अप्षन चितों के माध्यम से अभिव्यक्ति का विकास दूसरा संदिया है बच्चों द्वारा अनंद की प्राप्ति तीसरा संदिया है बच्चों के लेखन में परिपकरता लाना यह यह ए गथ mechanism उच्छों के बच्चों के लेखन परश्चनात मंग्ता से प्राप्ति 13 अप संदिया है बच्चों के गयारत के बच्चों के रश। तीसरा प्रस्ण पाठ केंत में अभ्यास और गति भी दी देने का उद्देश से है पहला अप्षन बच्चों को अभिव्यक्ति के उसर देना दूसरा अप्षन बच्चों को अभ्यास रखने तू गति भी दिया बनाना तीसरा अप्षन दिया है बच्चों को याद करने तू सामागरी उप्रप्त कराने में सायता करना चोथा संदिया एक ग्रीक कारे की सामागरी जुटाना पाठ के अंत में अभ्यास और गतिवीद्या देने का उद्धे से होता है बच्चों को अभिव्यक्ति के उसर देने चाहिए इसका पहला अप्षन सही होगा चोथा प्रस्ण नाम चामस की के अंसार कौन सा कथम सही है नाम चामस की पहला अप्षन दिया एक बच्चों में बासा सीखने की छमता जन्मजात होती है दूसरा अप्षन दिया एक बच्चों में बासा सीखने की छमता जन्मजात नहीं होती है तीसरा आप्षन दियाए बच्चों में बासा सीखने की छमता आए बहुत सीमित होती है चौथा आप्षन दियाए बच्चों को ब्यां गरत सिखाना जरूरी है तो यह तीनों आप्षन गरत है इसका पहला आप्षन सही है बच्चों में बासा सीखने की छंता जन्म जात होती है पाचवा प्रस्ण लिखना पहला अप्षन एक बेद जटिल प्रक्रिया है दूसरा अप्षन एक अनिवार को सलता है जिसे जल्दी प्राप्ट किया जाना चाहिए जल्दी का जिसे जल्दी से प्राप्ट किया जाना चाहिए जल्दी का सल्दी सल्दी योगा है कि छठावा प्रस्मा कच्छा एक और दो के सुभाती समय में पढ़ने का प्रादाम डाट-डाट से हो और किसी डाट-डाट के लिए हो पहला अपसंदिया है और थे मुद्देश्य दूसरा संदिया अच्छर ग्यान और मनुरंजन तीसा देया सब्द पहचान और म हमसे पुछा एक अच्छा एक और दो के सुरुवाती समय में पढ़ने का प्रादम डाट-डाट से हो और किसी डाट-डाट के लिए हो तो इसका पहला अपसंद सही होगा और और उद्देश से के लिए इनमें कौन सा प्रादमिक अस्तरप इंदी बासा सिचर का उद्देश से नहीं है नहीं पुछा है पहला अपसंदिया संदर्प के अंसाल लगातार पढ़ने का प्रियास करना दूसरा अपसंदिया चितकारी को स्वं कि ये विवेक्ति का माध्यम बनाना तीसरा अपसंदिया बच्चों की बासा और इसकूल की बासा में संबन बनाते हुए उसे विश्थार देना चौथा अप्षन दिया सुनी गई बात चो गज्यों कत्यों द्वराना द्वराना उइसे भी गलत है तीनों अप्षन चाहिए चौथा अप्षन गलत सुनी गई बात चो गज्यों कत्यों द्वराना द्वराना का बतला ब्रटना अठावा प्रस्ना भासा सीखिने का बेवार वादी दिश्टी को डाट डाट पर बल देता है बेवारी दिश्टी गोर पूछा है तो पहला अपसंदी आए अनुकरण द्वारा दूसरा अपसे अद्वारा रश नात्मक्ता द्वारा रश नात्मक्ता पेबल संद्रचनावादी लोग देते हैं तीसा दिया बासा प्रियोग, चोथा दिया ब्यक्ति तो इसका सबसे उचीत आपसन पहला सही होगा, अनुकरर, अनुकरर का सिद्धान इसकी नर का है नौवा प्रस्णा, प्रात्मिक अस्तर पहिंदी बासा सिछड के लिए सबसे अधिक महत्पूर क्या है पहला प्रस्णा प्रियोग के अउसर, दूसरा प्रस्णा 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 प्र सप्रियोग के अवसर कि दस्वा प्रस्ण कच्छा एक और दो के बच्चों के लिए आप किस तरह की कानी का चैन करेंगे पहला आप जो बहुत छोटी हो ये तो गलत है दूसा फंद्या जिसमें बहुत सारे पात्रों ये भी गलत है तृसा अप्षन करा जिसके सब्धू वाकियों गटनाओं के ओरु में सिटरात्मक हो ये असमसाइए इसलेज़ का सबस्वें उची ताष्फन चोथा साई ए इक रामा प्रश्णा किस विद्या के सिछड के समय आप मौन पाठन को मत्व देंगे पहला अपसंदिया समवादात्म कानी दूसरा अपसंदिया कविता तिसरा अपसंदिया एकांकी चोथा अपसंदिया निबन इसका सबसे उचीताफ संद्द 14 सा योगानी बंद बारामा प्रस्मों बासा शिछड़ की प्रक्रिया है अत्यन जटील के तो गलत है दूसरा अफंद्या बासा की कच्छा में ये संभव ये भी गलत है तुसरा अफंद्या घर में संभव नहीं ये भी गलत है तो इसका सबसे उचीता फंचोसा सही है, विबिन विशों की कछाओं में भी संभव है ते रामा प्रस्ण कविता सिछण में आप सरवाधिक मत तो किसे देंगे पहला अप्षन कविता में अलंकारों की पैचान दूसरा अप्षन कविता का बाव विशले सर्ड तीसरा अप्षन कविता के तत्यों के आदारप उसकी समिच्छा चोथा अप्षन कविता का बाव पूर पाथन और रसा अनुभूति पूछा है, आपसे प्रस्ण नहीं पूछा है कविता सिछण में आप सरवाधिक किसे मत तो देंगे पहला पसंदी आये, कविता में अलंकारों की पाजान हैं अभी गलत है। तिस्ता आप संदिया कविता के तत्तों के अधार पर उसकी समिच साय भी गलत है इसलिए से सबसे उच्छी ताप संद चोथा साय कविता का बावपूर पठन और रसा अनुबूती चवधाना प्रस्ना विद्याले आने से पूरो बच्चे जब बच्चा घर से विद्याले जाता है तो अपने घर से वो भासा को सीख के जाता है पहला संदिया है भासा के ब्याकरा की सच्चे समझ रखते हैं दूसरा संदिया है भासा बिलकुल भी ग्यान नहीं रखते हैं ये तो गलत है तीसा संदिया है अपनी भासा में समझने समझाने की कुछलता से लैस होते हैं चोथा अपस्वन्दिया है, सभी बासाओं में पूर्ट दच्छता होती है। ये तो गलत है। इसका सबसे उचीता अपसंद तीसा सई है। अपनी बासा में समझने समझाने की कुछ सल्टा से लायस होते हैं। जब बचा विद्याले जाए गर से विद्याले जाता है तो वो अपनी माती बासा के साथ विद्याले में प्रविश करता है। पंद्रामा प्रशन ससर पठन का मुख्य उद्धे से है। पहला अप्षन बचों की पढ़ने संबंदी जिजक को समात करना। दूश्य आवशन बोल बोल का पढ़ना, तूश्य आवशन दूट गति से पढ़ना। चोथा आप्षन दिया है मुख्य पठन करना। तुश्य आप्षन पढ़न का मुख्यों पढ़ने संबंदी जिजक को समात करना। सुलामा प्रशन। सिच्छक की सोयम की बासा प्रयोक की कुसलता डाट डाट है पहला पसंदिया बच्चों की बासा प्रयोक पर कोई प्रभाव नई डालती दूसरा संदिया बच्चों को आलंकरी बासा प्रियोग के लिए पेरीद करती है, तीसरा संदिया बच्चों को बासा कानुकरर के लिए बात दे करती है, चोथा संदिया बच्चों की बासा प्रियोग के लिए आदास रूप प्रस्थूत करती है, पहला अप्षन कहा रहा है बच्चों की बासा प्रियोग में कोई एक गलत है दूसरा अप्षन कहा है आलंकरी बासाओं के लिए पेरिर हाथ यह भी गलत है ती whyस leb Pill ple करती है जब हम बासा सीखने सीखाने के प्रक्रिया में बच्चों को क्लास में पढ़ा रहें तो उसका मुख्या करना चौछ आपसन साइतिक विदाओं का पर्चे देना तो सिच्छक द्वारा अर्थ बताना ये तो गलत है अगर अर्थ बताएंगे तो बच्चा नहीं सीख सकता और दूसरा करा सब्सक्राइब कोई देखना ये भी गलत है तीसा आपसन कहा रहा है पठन स्वर पठन करना ये भी गलत है इसलेश का सबसे उच्छी तापसन चौछ साइतिक विदाओं का पर्चे देना आज का क्लास कैसा लगा सभी लोग लाइक सब्सक्राइब कर दिजिए और बेल आइकन भी दबा दिजिए धन्यवाद